Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन है, इसको हम डिस्कस करेंगे। अब से हमने एक से लेकर ट्वेल्थ तक एक एक करके डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की, ठीक है, जो कि आपका Zoology का पार्ट है Bsc 2nd semester के लिए मोस्टली, बाकी आप पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जितने भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। आज हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर, ठीक है, इसकी हम बात करेंगे। कह रहा है जीवधारियों में, स्तनधारियों में, ठीक है, स्तनधारियों में श्वसन के अंतर्गत फेफड़ों में होने वाले, फेफड़ों में होने वाली गैसीय मिश्रण और ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का रक्त में परिवहन किस प्रकार होता है, ठीक है। तो क्या बताना है, स्तनधारियों में श्वसन के अंतर्गत फेफड़ों में होने वाले गैसीय परिवर्तन, ठीक है, फेफड़ों में होने वाले गैसीय परिवर्तन एवं क्या कह रहा है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का रक्त में परिवहन या रक्त में विसरण किस प्रकार से होता है, ये आपको बताना है। अथवा या आपसे कुछ इस तरह से पूछ सकता है इसकी जगह पे कि स्तनधारियों में श्वसन के अंतर्गत गैसीय विनिमय रक्त द्वारा किस प्रकार होता है। स्तनधारियों में जो आपका श्वसन होता है, ठीक है, उसके अंतर्गत गैसीय विनिमय किस प्रकार होता है, ठीक है, रक्त के द्वारा। तो ये आपको बताना है। चाहे इस तरह से आपका आ जाए, चाहे आपका इस तरह से क्वेश्चन लिख के आ जाए, तो आपको क्या लिखना है इसमें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपको आंसर में लिखना है सबसे पहले श्वसन। श्वसन की क्रिया में जो भी ट्रांसपोर्ट गैसेस का होता है, यानी कि श्वसन के दौरान या श्वसन की क्रिया में जो गैसों का ट्रांसपोर्ट होता है या गैसों का परिवहन होता है, वह रक्त द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? रक्त के द्वारा होता है। ब्लड के साथ ही गैसों का ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। यह डिसॉल्व गैस और आरबीसी में हीमोग्लोबिन से बॉन्ड होकर होता है। अब ये जो आपका गैसों का परिवहन होता है ब्लड के द्वारा, वो किस तरह से होता है? कह रहा है डिसॉल्व गैस और आरबीसीएस में, ठीक है, डिसॉल्व गैस, ये जो गैस होती है वो कैसी होती है? डिसॉल्व होती है और किसमें घुल जाती है आपकी आरबीसीएस, ठीक है, जिन्हें लाल रक्त कणिकाएं कहते हैं। क्या कहते हैं? लाल रुधिर कणिकाएं या रेड ब्लड सेल जिन्हें हम कहते हैं, इनमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है। आरबीसीएस में आपका हीमोग्लोबिन पाया जाता है, जिसके कारण इनका रंग जो है कैसा होता है? रेड कलर का होता है। अब इसी से, ठीक है, आरबीसीएस में जो आपका हीमोग्लोबिन पाया जाता है, इसमें डिजोल्व गैस, ठीक है, क्या होगा आपका ऑक्सीजन हो, होगा और कार्बन डाइऑक्साइड होगा, ठीक है। तो ये क्या करता है, हीमोग्लोबिन के साथ में बॉन्ड होकर होता है, हीमोग्लोबिन के साथ में ये बॉन्ड बना लेते हैं और एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं, ट्रांसपोर्ट इनका होता रहता है। ऑक्सीजन परिवहन की अगर हम बात करें, ठीक है, पहले हम बात करते हैं ऑक्सीजन परिवहन की, ठीक है। अब आपको क्या लिखना है कि ऑक्सीजन का परिवहन या ऑक्सीजन परिवहन किस तरह से होता है, यह श्वसन के लिए अत्यंत आवश्यक है, ठीक है, श्वसन के लिए अत्यंत आवश्यक है, मतलब ऑक्सीजन ही हमारे जीवन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसकी उपलब्धि मीडियम में ऑक्सीजन की मात्रा पर निर्भर करती है, किस माध्यम में हम रह रहे हैं वहाँ का माध्यम कैसा है, एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन कम है या ज़्यादा है, ठीक है। कह रहा है मीडियम में, मीडियम तीन प्रकार के होते हैं आपके, कौन कौन से, वायु होगा, समुद्री जल होगा, अलवणीय जल होगा, ठीक है। वायु मतलब एयर, इसमें क्या होगा, करीब 19.5% ऑक्सीजन होती है वायु में। समुद्री जल की बात करें हम, मरीन वाटर की अगर हम बात करें तो कह रहा है five percent volume by volume oxygen होती है। कितनी होती है आपकी, 5%। यहाँ पर जो आपका वाटर है, क्या है आपका, इसको हम वॉल्यूम में नापते हैं, ठीक है, किसमें नापते हैं, आयतन में इसको हम नापते हैं। तो दोनों का यहाँ पर आयतन होगा, ठीक है, कितने वॉल्यूम में कितनी, कितने वॉल्यूम आपकी ऑक्सीजन है ये बताएगा। और अगर हम बात करें अलवणीय यानी कि फ्रेश वाटर की बात करें तो इसमें आपकी 7% जो है ऑक्सीजन पाई जाती है, ठीक है, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। तो ये हो गई आपके ऑक्सीजन की उपस्थिति, कहाँ कितनी ऑक्सीजन होती है, तीन आपके मीडियम होते हैं, ठीक है, कौन कौन से, एयर, मैरीन वाटर और फ्रेश वाटर, ठीक है। कह रहा ऑक्सीजन का अब्जॉर्प्शन तथा ट्रांसपोर्ट दो फैक्टर पर निर्भर करता है। जो ऑक्सीजन होता है उसका अवशोषण और उसका परिवहन दो तथ्यों पर निर्भर करता है। ये आपके कौन कौन से होते हैं, एक आपका होता है एक्सटर्नल और दूसरा होता है आपका इंटरनल, यानी कि बाह्य और आंतरिक, ठीक है। कौन कौन से, बाह्य और आंतरिक ये दो कारक हैं जिन पर आपका ऑक्सीजन का परिवहन या ऑक्सीजन का अब्जॉर्प्शन निर्भर करता है। सबसे पहले हम बात करेंगे आंतरिक कारक की, ठीक है, या इंटरनल फैक्टर की, ठीक है, इंटरनल फैक्टर की। इसमें आपका क्या हो जाएगा, एक्टिविटी। सबसे पहला आपका क्या हो जाएगा, एक्टिविटी, यानी कि कह रहा है अधिक शारीरिक गतिविधि के लिए अधिक ऑक्सीजन चाहिए होती है, ठीक है, याद रहेगा ना, अधिक शारीरिक गतिविधि के लिए हमें अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। जब हम दौड़ते हैं, हल्के हल्के दौड़ते हैं तो हम आराम से सांस लेते हैं, जैसे हम बहुत तेज दौड़ते जाते हैं तो हम सांस बहुत तेज लेते हैं, ठीक है, सांस बहुत तेज लेते हैं। हम खेलते कूदते हैं तो हम कभी-कभी थक जाते हैं, सांस बहुत तेज हम लेने लगते हैं। तो कह रहा है शारीरिक गतिविधि के लिए ऑक्सीजन अधिक चाहिए होती है। दूसरा कह रहा है आपका partial pressure of O two, oxygen का आंशिक दाब क्या होगा आपका, ऑक्सीजन का आंशिक दाब आंशिक दाब, ठीक है, यानी कि ऑक्सीजन तो जो दाब लगाएगी, ठीक है, ऑक्सीजन जो दाब लगाएगी उसे कहते हैं ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर या आंशिक दाब। कह रहा है रक्त का ऑक्सीजन प्रेशर कम होने पर अधिक ऑक्सीजन और अधिक होने पर कम O2 चाहिए होती है। जब हमारे ब्लड का जो ऑक्सीजन, ब्लड के अंदर जो आपके ऑक्सीजन है उसका अगर प्रेशर कम हो, ठीक है, ब्लड के अंदर जो ऑक्सीजन है, रक्त का O2 pressure, रक्त में उपस्थित जो ऑक्सीजन है उसका प्रेशर अगर कम होगा, क्या होगा, प्रेशर अगर आपका कम होगा तो आपको ऑक्सीजन अधिक चाहिए होगी, ठीक है, प्रेशर कम तो आपको ऑक्सीजन अधिक चाहिए होगी, और कह रहा है और अधिक होने पर ऑक्सीजन कम चाहिए होगी। और अगर आपका प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, मान लो प्रेशर क्या है, ज्यादा है रक्त का ऑक्सीजन का, तो आपको ऑक्सीजन कम चाहिए होगी, ठीक है, याद रहेगा। रक्त का ऑक्सीजन प्रेशर अगर आपका कम है तो ऑक्सीजन ज्यादा, रक्त प्रेशर अगर आपका क्या, रक्त में ऑक्सीजन का प्रेशर अगर आपका कम है तो क्या करना है, आपको अधिक ऑक्सीजन चाहिए होगी, ठीक है, अधिक होने पर कम और कम होने पर अधिक, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। थर्ड क्या है आपका, न्यूट्रिशन, ठीक है, क्या है आपका न्यूट्रिशन। कह रहे हैं विभिन्न पोषक तत्वों के ऑक्सीडेशन के लिए ऑक्सीजन की विभिन्न मात्राएं चाहिए होती हैं। जो हम खाते हैं, भोजन खाते हैं या कोई भी पोषक तत्व खाते हैं, पोषक पदार्थ खाते हैं, तो उनके लिए उनका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, उनका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। इसके लिए अलग-अलग जो है ऑक्सीजन की मात्रा की आवश्यकता पड़ती है। तो वो क्या हो जाएंगे आपकी, फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर हम यहाँ पर बात करें तो एग्जाम्पल की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर दे रखा है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट के लिए कितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ेगी, 0.82 लीटर ऑक्सीजन प्रति ग्राम। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट का ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन के लिए 0.82 लीटर जो है ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ेगी। प्रोटीन 0.97 लीटर ऑक्सीजन पर ग्राम, एक ग्राम के लिए। वसा की बात करें तो 2.2, कितनी, 2.02, ठीक है, लीटर लीटर ऑक्सीजन प्रति ग्राम, ठीक है, लीटर ऑक्सीजन प्रति ग्राम। तो ये अलग-अलग कुछ आवश्यक कुछ ऑक्सीजन की मात्राएं दी हैं, ठीक है, जो सभी के लिए, सभी के ऑक्सीडेशन के लिए अलग-अलग मात्राएं यहाँ पर दे रखी हैं, इनको आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीडेशन के लिए कितनी आवश्यकता होगी ऑक्सीजन की, प्रोटीन के ऑक्सीडेशन के लिए कितनी आवश्यकता होगी ऑक्सीजन की, और वसा के ऑक्सीडेशन के लिए कितनी आवश्यकता होगी आपके ऑक्सीजन की, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं बाह्य कारक की। अभी क्या था आपका इंटरनल फैक्टर या आंतरिक फैक्टर, अब हम बात करेंगे एक्सटर्नल फैक्टर या बाह्य कारक की, ठीक है, किसकी, बाह्य कारक की। यहाँ पर देखेंगे कि जो बाह्य कारक होते हैं वो किस तरह से इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहला आपका आ जाता है टेम्परेचर यानी कि तापमान। तो तापमान किस तरह से इसको इफेक्ट करता है, कह रहा है कोल्ड तथा वार्म ब्लडेड जंतुओं में ऑक्सीजन की आवश्यकता अलग-अलग होती है। कुछ जंतु आपके ऐसे होते हैं जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, यानी कि जिनका ब्लड जो होता है वो कैसा होता है, ठंडा होता है। कुछ आपके जंतु ऐसे होते हैं जिनका ब्लड कैसा होता है, गर्म होता है। तो इन दोनों प्रकार के ब्लड वाले जंतुओं के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता अलग-अलग होती है, ठीक है।
दूसरा कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन, किसकी सांद्रता? CO2 की सांद्रता, ठीक है, किसकी? कार्बन डाइऑक्साइड की कॉन्सेंट्रेशन पर भी डिपेंड करता है आपका, ठीक है। कह रहा है रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक होने पर, अगर आपके ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक है तो कह रहा है ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। कितनी भाई? अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी। जब कार्बन डाइऑक्साइड आपके बॉडी में ज्यादा है तो उसको निकालने के लिए उतनी ही हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ेगी, यानी कि रक्त में अधिक कार्बन डाइऑक्साइड तो हमें ऑक्सीजन ज्यादा लेनी पड़ेगी, ठीक है। जब भी वो अधिक जो आपके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है वो ऑक्सीजन के द्वारा क्या हो जाएगी, एक्सचेंज हो जाएगी और बाहर आ जाएगी। नॉर्मल वैल्यू की अगर हम बात करें तो कितनी होती है, बाईस से ट्वेंटी नाइन, ठीक है, twenty two to twenty nine mole, ठीक है, मिली मोल प्रति लीटर, बाईस से उनतीस मिली मोल प्रति लीटर, ये आपकी नॉर्मल वैल्यू होती है, ठीक है। क्या है? नॉर्मल वैल्यू है आपकी। ऑक्सीजन का फुफ्फुसीय विसरण, फुफ्फुसीय विसरण यानी कि लंग्स, ठीक है, लंग्स को फुफ्फुस कहते हैं। तो कह रहा है ऑक्सीजन का फुफ्फुसीय विसरण, diffusion of oxygen in lungs, हमारे लंग्स या फेफड़ों में जो है ऑक्सीजन का विसरण किस तरह से होता है उसकी हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। ऑक्सीजन का फुफ्फुसीय विसरण, diffusion of O two in lungs, फेफड़ों में ऑक्सीजन का विसरण किस तरह से होता है इसको हम देखेंगे। कह रहा है यह ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर पर निर्भर करता है, ठीक है, यानी कि लंग्स में जो आपका डिफ्यूजन होता है ऑक्सीजन का, ये पूरी तरह से डिपेंड रहता है किस पर, ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर पर, ठीक है, ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर पर। जितना ज्यादा ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर होगा लंग्स क्या करेंगे, ऑक्सीजन को उतना ही ज्यादा डिफ्यूज कर पाएंगे, ठीक है। कह रहा है लाल रक्त कणों में उपस्थित हीमोग्लोबिन द्वारा करीब 98% तथा 2% ऑक्सीजन ब्लड प्लाज्मा में घुलकर ट्रांसपोर्ट की जाती है, ठीक है। इसके द्वारा आपका जो आरबीसीएस होती है, रेड ब्लड सेल्स होती हैं, लाल रक्त कोशिकाएं होती हैं, कणिकाएं होती हैं, उनमें क्या होता है आपका हीमोग्लोबिन होता है। क्या होता है? हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है, करीब 98% ऑक्सीजन को अपने साथ बाइंड कर लेती हैं, बाकी जो आपका 2% ऑक्सीजन बचता है वो ब्लड प्लाज्मा के साथ में बाइंड होकर क्या हो जाता है, ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है। तो 98% आपका ऑक्सीजन किसके साथ में बाइंड हो जाएगा, लगभग 98% आपका किसके साथ बाइंड हो जाएगा, आरबीसीएस की अगर हम बात करें, आरबीसीएस की, इसमें क्या होता है आपका हीमोग्लोबिन, ठीक है, हीमोग्लोबिन। तो इसके साथ में 98% जो है आपका ऑक्सीजन बाइंड कर जाता है, बाकी आपका लगभग 2% जो ऑक्सीजन बचता है ये किसके साथ में चला जाता है, आपका ब्लड प्लाज्मा के साथ में, ठीक है, किसके, ब्लड प्लाज्मा के साथ में जो है ये आपका बाइंड कर जाता है और एक जगह से दूसरी जगह ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है, यानी कि उसका परिवहन हो जाता है।
कह रहा है यह ट्रांसपोर्ट निम्न चरणों में होता है, ठीक है। नीचे कुछ आपके चरण दे रखे हैं, कुछ स्टेप्स दे रखे हैं जिनमें ये जो है आपका ट्रांसपोर्ट होता है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है लंग्स की एल्वली, जो आपके गुच्छे टाइप होते हैं ना छोटे छोटे फेफड़ों में, ठीक है, जो आपके छोटे छोटे गुच्छे टाइप होते हैं फेफड़ों में, उनको कहते हैं एल्वली, ठीक है। में ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर, जिसे हम क्या कहेंगे टेंशन, करीब कितना होता है 100 टू 150 mm ऑफ एच जी, ठीक है, mm of H G, millimetre of पारा, ठीक है, मिलीमीटर ऑफ पारा, ये एक इकाई होती है जो दाब को नापती है, ठीक है। तो दाब को नापने की इकाई आपकी क्या है, मिलीमीटर पारा, ठीक है। तो कितना होता है भाई लंग्स की जो आपकी एल्वली होती है, या ना हम जिन्हें हम ब्रांच ब्रांचेस कहते हैं, ठीक है। तो छोटी छोटी ये क्या होती है, कुछ इस तरह की गोल गोल आपकी संरचनाएं होती हैं, जिनको हम सांस लेते हैं तो ये फूल जाती है, सांस छोड़ते हैं तो ये दोबारा से सिकुड़ जाती हैं। तो इनमें ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना माना हमने, 100 टू 150, ठीक है, एम एम ऑफ एच जी, ठीक है। दूसरा जो आपका वीनस ब्लड होता है, जो एल्वली में इस ऑक्सीजन के संपर्क में आता है, उसमें ऑक्सीजन का जो प्रे-, पार्शियल प्रेशर होता है, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर 40 से 50 एम एम ऑफ एच जी होता है। अब यहाँ पर देखो जो आपका पार्शियल प्रेशर है वो किसका ज्यादा है, ठीक है, किसका ज्यादा है, जो लंग्स में आपका एल्वली में ऑक्सीजन है उसका पार्शियल प्रेशर कितना है आपका 100 टू 150। लेकिन आपका जो वीनस ब्लड है, कौन सा ब्लड है, वीनस ब्लड है, इसका पार्शियल प्रेशर आपका कितना है, इसका पार्शियल प्रेशर आपका कितना है 40 टू 50, ठीक है। वीनस ये आपके क्या होते हैं, शिरा होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, शिराएं होती हैं, ये शिराएं। तो वीनस शिराओं का आपका जो प्रेशर है वो कितना होगा, वो आपका होगा 40 से 50 एम एम एच जी। अब यहाँ पर प्रेशर किसका ज्यादा है भाई, जो ऑक्सीजन आपके एल्वली में थी उसका प्रेशर आपका ज्यादा है, ठीक है, किसकी अपेक्षा, वेनस ब्लड की अपेक्षा। अब क्या होगा, कह रहा है दाब की भिन्नता के कारण एल्वली से रक्त में ऑक्सीजन डिफ्यूज हो जाती है। एल्वली में प्रेशर कितना था, 100 टू 100 टू 150, तो यहाँ पर प्रेशर ज्यादा था, तो एल्वली से ऑक्सीजन रक्त में डिफ्यूज हो, डिफ्यूज हो जाती है, रक्त में विसरित हो जाती है। कह रहा है हीमोग्लोबिन से मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेती। तो ये स्टेप आपको, ये दो लाइनें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। क्या होता है भाई, जब लंग्स से कहाँ जाएगी आपकी, अ, डिफ्यूज हो जाएगी, ठीक है, रक्त में, तो क्या होगा करेगी, रक्त में जो आपका आरबीसीएस होगा उसमें क्या होगा आपका हीमोग्लोबिन होगा, उससे मिलकर क्या बनाएगी, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, जो आपका एच बी होगा, प्लस ये किससे मिलेगा, ऑक्सीजन से मिलेगा, तो ये क्या बनाएगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ऑक्सी एच बी या इसको ओ एच बी कह सकते हैं। तो क्या बना लेगा ये? ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेगा, ठीक है। इस क्रिया को क्या कहते हैं? इस क्रिया को ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड, यानी कि ब्लड में ऑक्सीजन मिल रही है, ठीक है। तो और एक जगह से दूसरी जगह जा रही है, तो इस स्टेप को याद रखना है कि ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड क्या होता है, ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड क्या होता है, तो यही लिखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ पर आपको छोटा सा एक ग्राफ दे रखा है, ठीक है। ग्राफ क्या है, ऊपर को अगर आप इधर को बढ़ोगे तो क्या है, ये परसेंटेज है, किसकी, percentage of oxy haemoglobin. Oxy haemoglobin की क्या है, ऊपर को परसेंटेज है आपकी। नीचे को अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या, graphic representation of oxygen dissociation curve at different partial pressure of carbon dioxide. ये क्या है आपके कार्बन डाइऑक्साइड के पार्शियल प्रेशर है, क्या है, पार्शियल प्रेशर है। अब यहाँ पर आपको तीन कर्व दिखाई दे रहे हैं, कुछ एक कर्व ये है आपका, एक कर्व आपका ये है और एक कर्व आपका ये है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, ये जो आपका मिडिल वाला कर्व है या बीच वाला कर्व है, ये आपका नॉर्मल प्रेशर है। क्या है आपका, ये आपका नॉर्मल प्रेशर है। कैसा है, ये आपका नॉर्मल कर्व है, ठीक है। अब इसके साइड में दोनों तरफ जो आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये अगर मैं इसके बीच की बात करूं, ये नॉर्मल से मान लो आपका राइट हैंड साइड अगर आपका कर्व गिर जाता है, कहाँ गिर जाता है, यहाँ से अगर आपका इधर, ठीक है, तो यहाँ से आपका इधर अगर गिर जाता है, मान लो ये आपका जीरो पॉइंट है, ठीक है, इनिशियल, इनिशियल आपका पॉइंट है, ठीक है, शून्य बिंदु है, तो यहाँ से क्या इधर आपका गिर गया, ठीक है। तब क्या होगा, इधर जब ये गिर जाता है, मान लो राइट हैंड साइड गिर गया, किधर गिर गया, ये आपका गिर गया राइट हैंड साइड, ठीक है, राइट हैंड साइड। जब ये ग्राफ आपका, ये आपका एक जो कर्व है वो आपका राइट हैंड साइड गिर जाता है, तो उसमें क्या हो जाता है, मतलब कि oxygen and haemoglobin both dissociate from each other. इसमें क्या होगा, आपका ऑक्सीजन और आपका हीमोग्लोबिन, ठीक है, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन दोनों क्या हो जाते हैं, ये दोनों डिसोसिएट हो जाते हैं, डिसोसिएट हो जाते हैं, ठीक है, और एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। तो ये कर्व आपका क्या बताता है, जो राइट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड आपका कर्व है, बता रहा है ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन दोनों डिसोसिएट हो जाते हैं और दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। ऊपर वाला जो कर्व है आपका लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, इसकी अगर हम बात करें, अगर ये कर्व आपका थोड़ा ऊपर बढ़ जाता है, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट हो जाता है, तो इसमें क्या होता है, इसका मतलब क्या, मान लो लेफ्ट हैंड साइड कर्व, ठीक है, क्या है आपका लेफ्ट हैंड साइड कर्व है, ये आपको क्या बताता है, इसका मतलब होता है कि आपका हीमोग्लोबिन, क्या ये कहता है कि हीमोग्लोबिन और आपका ऑक्सीजन ये दोनों आपके बाइंड कर जाते हैं। क्या कर जाते हैं? बाइंड कर जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे से बाइंड कर जाते हैं, ठीक। और क्या करेंगे, ये आसानी से डिसोसिएट नहीं होंगे, ये आसानी से डिसोसिएट नहीं होंगे, ठीक है, नो डिसोसिएट, ठीक है। और ये आसानी से डिसोसिएट नहीं होंगे, मीन्स अलग अलग नहीं होंगे, ठीक है। इस कंडीशन में जो आपका राइट हैंड साइड झुक जाता है कर, ये बताता है कि आपका ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन दोनों डिसोसिएट हो जाते हैं और एक दूसरे से आसानी से अलग हो जाते हैं। जो आपका लेफ्ट हैंड साइड कर अगर गिरता है तो वो क्या बताता है कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन दोनों क्या करते हैं, एक साथ में बॉन्ड कर जाते हैं या बंध जाते हैं और एक दूसरे से अलग नहीं होते या डिसोसिएट नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये ग्राफ आपका यही बता रहा है। इसके बाद ऑक्सीजन, ठीक है, ओ ये क्या आ गया, हट जा भाई, चलो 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 कोई नहीं, थोड़ा सा हम पीछे हट गए, तो दिक्कत कर रहा है भाई, रुको अभी हम देखते हैं इसको। तो अब हम बात करेंगे, ठीक है, कह रहा है ऑक्सीजन का रक्त से ऊतक में परिवहन। अब आपका जो ऑक्सीजन है वो ब्लड से टिश्यूज में किस तरह से आपका पहुंचता है, ठीक है, यहाँ पर इसी के बारे में जो है चर्चा की गई। कह रहा है diffusion of oxygen from blood to tissues, ठीक है, टिश्यू में ऑक्सीजन आपका रक्त से किस तरह से पहुंचता है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है ब्लड का ऑक्सीजन, ऑक्सीजन टेंशन, ये क्या होता है आपका पार्शियल प्रेशर, पार्शियल प्रेशर। अब अगर कहीं टेंशन लिखा आ जाए तो समझ लेना क्या है, ये पार्शियल प्रेशर है। कह रहा है ब्लड का ऑक्सीजन पार्शियल प्रेशर कितना होता है, ये 100 टू 150 mm ऑफ एच जी, ठीक है, याद रहेगा। अभी ऊपर पढ़ा था ना, कितना था आपका ऑक्सीजन का जो है पार्शियल प्रेशर था ब्लड में, वो कितना था आपका 100 टू 150 एम एम एच जी, ठीक है, याद रहेगा इतना। दूसरा कह रहा है टिश्यूज फ्लूइड का ऑक्सीजन टेंशन, यानी कि ऑक्सीजन पार्शियल प्रेशर किसका, टिश्यूज फ्लूइड का, ठीक है, जो आपका टिश्यू है उसका ऑक्सीजन टेंशन कितना होता है, 50 से 70 एम एम एच जी। अब देखो प-, भाई प-, प्रेशर कहाँ ज्यादा है, भाई प्रेशर आपका ऊपर ज्यादा, तो ऊपर से नीचे, मतलब कोई भी चीज हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर गमन करती है या ग्रो करती है, ठीक है, सॉरी मतलब चलती है। तो यहाँ पर भी देखो प्रेशर किसका ज़्यादा है, ब्लड का जो ऑक्सीजन है उसका प्रेशर ज़्यादा है in comparison to tissue fluid के ऑक्सीजन की तुलना में। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका ब्लड का ऑक्सीजन का टेंशन 100 टू 150 है और इसका टिश्यूज का आपका कितना है 150 टू 70। तो ये वाला जो है ऑक्सीजन वो यहाँ आ जाएगा, किसका, ब्लड वाला ऑक्सीजन अब आपका टिश्यूज की तो टिश्यू की ओर आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको इस तरह से ध्यान रखना। थर्ड कह रहा है इसलिए ऑक्सीजन ब्लड से डिफ्यूज होकर टिश्यूज में पहुंच जाता है। कारण क्या है भी, कारण क्या है, पार्शियल प्रेशर या टेंशन, ठीक है, दोनों का। ब्लड का ब्लड का ऑक्सीजन का टेंशन कितना है आपका 100 टू 150, और आपका जो क्या है टिश्यू फ्लूइड है उसका पार्शियल प्रेशर कितना है 15 टू 70। तो इनमें आपका अंतर दिखाई दे रहा है। तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर यहाँ पर ऑक्सीजन जो है जाएगी, ठीक है। अब कह रहा है ऑक्सीजन के अवशोषण पर CO2 की सांद्रता का प्रभाव। भाई अब देख लेते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो किस तरह से ऑक्सीजन के अवशोषण पर प्रभाव डालती है, ठीक है। ऑक्सीजन के अवशोषण पर कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता का प्रभाव, ठीक है, effect of carbon dioxide concentration in the absorption of O2 की हम बात करें तो कह रहा है कि जो आपका रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड का दबाव अधिक होने पर क्या होता है, ब्लड में अगर आपका कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर अगर ज्यादा हो जाता है तो हीमोग्लोबिन के सैचुरेशन पर प्रभाव पड़ता है। क्या पड़ता है, सैचुरेशन मतलब अवशोषण कहते हैं इसको। किसके भाई, हीमोग्लोबिन के अवशोषण पर क्या होता है या उसके सैचुरेशन पर प्रभाव पड़ जाता है। कब, जब हमारे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर ज्यादा हो जाता है तब, ठीक है, हीमोग्लोबिन के सैचुरेशन या अवशोषण पर जो है प्रभाव पड़ता है। कह रहा है अधिक ऑक्सीजन प्रेशर की आवश्यकता होगी। अब यहाँ पर क्या होगा, अभी कार्बन डाइऑक्साइड का दबाव ज्यादा है तो इसके बराबर या इससे ज्यादा हमें प्रेशर करना होगा कि इसका ऑक्सीजन का, तो हमें यहाँ पर जो है ऑक्सीजन की पूर्ति करने के लिए ऑक्सीजन अधिक चाहिए होगी, ठीक है, जिससे कि हीमोग्लोबिन के साथ में मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेगी और जो है ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑक्सीजन का। उपर्युक्त ग्राफ द्वारा दर्शाया जा सकता है। जैसे अभी ऊपर हमने ग्राफ देखा था उसके थ्रू भी इसको हम देख सकते हैं। कह रहा है जब ऑक्सीजन उपर्युक्त क्रिया द्वारा ऊतकों में पहुंच जाती है, अभी जो हमने देखा था ऊपर क्रिया, ऊतकों का जो प्रेशर था वो कैसा था, कम था ऑक्सीजन का, ब्लड का प्रेशर कैसा कैसा था ऑक्सीजन का, ज्यादा था। इस प्रक्रिया प्रक्रिया द्वारा अब क्या होता है भाई, ऑक्सीजन ऊतकों में पहुँच जाती है। तो कह रहा है मेटाबॉलिज्म करके, क्या करके, मेटाबॉलिज्म करके कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन करती है। मेटाबॉलिज्म मीन्स वो अभिक्रियाएँ जिनमें आपको एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक दोनों अभिक्रियाएँ एक साथ देखने को मिलती है, यानी कि किसी पदार्थ का ऑक्सीडेशन और रिडक्शन अगर आपका एक समय पर होता है तो वो क्रियाएँ आपकी क्या कहलाती है, मेटाबॉलिज्म क्रियाएँ कहलाती हैं। तो क्या होता है, मतलब अब ऑक्सीजन कहाँ पहुँच गया, ऊतकों में पहुँच गया। कह रहा है मेटाबॉलिज्म क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन करता है। अब यहाँ पर आपकी मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म क्रियाएँ होंगी, ठीक है, कौन कौन सी, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, कैटा कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म कहते हैं। और क्या बनेगा आपका, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से बन जाएगा। ऐसी स्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड का टिश्यू से निकलना आवश्यक हो जाता है। अब क्या बन गया भाई, कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया किसने, मेटाबॉलिज्म क्रियाओं ने। अब इन इनके द्वारा क्या होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड बन गया अब उसको बाहर निकलना जरूरी है, उसका बाहर निकलना आवश्यक है, ठीक है। जब कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन कम हो जाता है, जब बाहर निकल जाएगा तो उसकी कंसंट्रेशन भी कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड की। तो एच बी, ठीक है, हीमोग्लोबिन की एफिनिटी ऑक्सीजन के लिए बढ़ जाती है, इसे बोहर इफेक्ट कहते हैं। अब भाई क्या हो गया, कंसंट्रेशन कम हो गई किसकी, कार्बन डाइऑक्साइड की। जब कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन कम हो जाती है तो आपका जो हीमोग्लोबिन होता है आरबीसीएस में, वो क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ बंधने की क्षमता उसकी बढ़ जाती है, यानी कि ऑक्सीजन के साथ में वो क्या कर सकता है, बाइंड हो सकता है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन की एफिनिटी यानी कि इसकी जो क्षमता है वो क्या हो जाती है, ऑक्सीजन के लिए बढ़ जाती है, या बाइंडिंग क्षमता इनकी बढ़ जाती है, और इसी को कहते हैं बोहर इफेक्ट। क्या कहते हैं इसी को, बोहर इफेक्ट। कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन कम होना, कंसंट्रेशन कम हो जाएगी तो एच भी क्या करेगा, जो हीमोग्लोबिन होगा आपका आरबीसीएस में, वो क्या होगा, एफिनिटी ऑक्सीजन के लिए बढ़ जाएगी, ठीक है। तो यही क्या कहलाता है आपका बोहर इफेक्ट, याद रखना इसको बोहर इफेक्ट को, ठीक है। अब हम बात करते हैं, कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन, ठीक है, किसका, अब हम जानेंगे कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन या ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड किस तरह से होता है। इसका ट्रांसपोर्ट भी CO2 tension पर निर्भर करता है। अभी हमने ऑक्सीजन का पढ़ा था तो वो किस पर डिपेंड कर रहा था, ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर पर। अब हम कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे तो ये भी किस पर डिपेंड करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड के पार्शियल प्रेशर पर जो है ये डिपेंड करेगा, ठीक है। तो नंबर ए, ठीक है, ए हेडिंग लगाएँगे, कह रहा है CO2 का ट्रांसपोर्ट टिश्यू से ब्लड में। अब क्या करना है, सबसे पहले हमें क्या लिखना है कि कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कहाँ, टिश्यू से ब्लड में। हम कहाँ जाना है भाई, हमारे टिश्यू के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको कहाँ लाना है, ब्लड में लाना है, ठीक है। अब ब्लड क्या करेगा, दोबारा से हार्ट की तरफ कहाँ पहुँचा देगा, फेफड़ों की तरफ पहुँचा देगा। कह रहा है टिश्यू में मेटाबॉलिक क्रिया, शुरू होने से यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन बढ़ने लगता है। अब ये जो प्रक्रिया आपकी टिश्यूज में होगी, मेटाबॉलिक क्रिया होगी, इसके थ्रू क्या होगा भाई, यहाँ पर क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन बढ़ने लगेगी, यानी उत्पाद के रूप में कंसंट्रेशन, उत्पाद के रूप में आपका कार्बन डाइऑक्साइड बनने लगेगा, तो उसकी सांद्रता भी बढ़ जाएगी, इसलिए वह धीरे धीरे डिफ्यूज होकर ब्लड में पहुंच जाता है। जब कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने लगती है हमारे टिश्यूज में तो डिफ्यूज होकर धीरे धीरे कहाँ पहुंचता रहता है, ब्लड में पहुंचता रहता है, ठीक है। बी कह रहा है transport of CO two by blood. अभी हमने क्या देखा था, कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट देखा था टिश्यू से ब्लड में। अब क्या करना है, transport of CO two by blood, रक्त के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट या परिवहन कैसे होता है। तो ये दो प्रकार से ट्रांसपोर्ट की जाती है। जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड है ये दो प्रकार से जो है ट्रांसपोर्ट की जाती है। कौन कौन से प्रकार हैं एक एक करके हम इनको पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहे हैं विलयन के रूप में, ठीक है, एज फिजिकल सॉल्यूशन। पहला पॉइंट क्या लिखना है, विलयन के रूप में। दूसरा कह रहा है रासायनिक अणुओं के रूप में, एज केमिकल कंपाउंड्स। तो फिजिकल फिजिकल सॉल्यूशन और क्या होगा आपका केमिकल कंपाउंड। तो ये दो रूप है जिनके द्वारा से हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट, क्या होगा आपका ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड होगा, ठीक है, ब्लड के द्वारा। सबसे पहले हम बात करेंगे कि विलयन के रूप में एज फिजिकल सॉल्यूशन, ठीक है, विलयन के रूप में किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है ब्लड के द्वारा विलयन के रूप में। कह रहा है इस रूप में बहुत ही थोड़ा भाग, करीब 2.7, कितना 2.7% के आसपास ब्लड प्लाज्मा में घुलकर कार्बनिक एसिड के रूप में ट्रांसपोर्ट होता है। तो इस विधि में क्या होगा भाई, कौन सी विधि, विलयन के रूप में, ठीक है, किसके रूप में, विलयन के रूप में अगर हम बात करें तो कह रहा है इसमें बहुत ही थोड़ा भाग किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है, कितना, लगभग 2.7% क्या करता है, ब्लड प्लाज्मा में घुलकर क्या बना लेता है, कार्बनिक अम्ल के रूप में ट्रांसफर ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, किस रूप में, कार्बनिक एसिड के रूप में, ठीक है, कार्बनिक एसिड के रूप में H2CO3। अब यहाँ पर आपका क्या है, ये वाटर मॉलिक्यूल है, ये क्या आपका कार्बन डाइऑक्साइड है। तो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर मॉलिक्यूल के साथ में क्या करेगा, रिएक्ट करेगा और क्या बना लेगा आपका कार्बनिक एसिड का फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है, H2CO3 जिसे कार्बनिक एसिड कहते हैं, और इसी फॉर्म में इसका जो है ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा कह रहा है रासायनिक अणुओं के रूप में, किसके रूप में, दूसरा पॉइंट लिखना, रासायनिक अणुओं के रूप में एज केमिकल कंपाउंड्स की अगर हम यहाँ पर बात करें तो कह रहा है जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड का अधिकतम भाग केमिकल कंपाउंड के रूप में ब्लड द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है। अभी हमने देखा था विलयन के थ्रू, तो वो कितना जा रहा था उससे 2.7 परसेंट के आसपास। अब हम बात कर रहे हैं कि इसकी रासायनिक अणुओं के द्वारा, तो इसके द्वारा क्या होता है, जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसका अधिकतम भाग कितना, अधिकतम भाग जो है केमिकल कंपाउंड या रासायनिक यौगिक या रासायनिक अणुओं के द्वारा ब्लड द्वारा, रासायनिक अणुओं के रूप में आपका ब्लड द्वारा जो है ट्रांसपोर्ट किया जाता है, ठीक है। अधिकतम भाग किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक। यह विभिन्न रूप में ट्रांसपोर्ट होता है, इसका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो निम्न रूप में होता है। सबसे पहले क्या होता है, कार्बो अमाइनो कंपाउंड। क्या है, कार्बो अमाइनो कंपाउंड। ये क्या करते हैं, लगभग या करीब 10 से 20 परसेंट तक ट्रांसपोर्ट होती है। किसके द्वारा, कार्बो अमाइनो कंपाउंड के द्वारा 10 से 20 परसेंट तक कार्बन डाइऑक्साइड आपकी ट्रांसपोर्ट होती है, इसका परिवहन होता है। अब इसमें आपकी सब हेडिंग आ गई ए, ठीक है, क्या ए। तो ये कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन की अगर हम बात कर लें, कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन यानी कि हीमोग्लोबिन से ये कार्बो अमाइनो आपका जुड़ जाएगा और क्या बना लेगा, कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो यह आरबीसीएस द्वारा हीमोग्लोबिन कंपाउंड के रूप में ट्रांसपोर्ट होता है। किसके द्वारा, रेड ब्लड सेल्स के द्वारा। किसके रूप में, हीमोग्लोबिन के रूप में ट्रांसपोर्ट होता है। कौन आपका, कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर रहे हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड इधर क्या है आपका, कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन, ये क्या है, कार्बो अमाइनो और एच बी हीमोग्लोबिन, ठीक है, कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन। तो इसकी अगर हम बात करें, नहीं नहीं, ये आपका अमाइनो हीमोग्लोबिन है, ठीक है, एन एच बी और एच बी और एन एच टू, ये आपका क्या है, अमाइनो हीमोग्लोबिन, ठीक है, क्या है, अमाइनो हीमोग्लोबिन। दूसरा क्या है आपका, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड अमाइनो हीमोग्लोबिन के साथ में रिएक्शन करता है, इसके साथ बाइंड हो जाता है तो क्या बना लेता है आपका, कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन। क्या बना लेता है, कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। ये आपका कार्बो अमाइनो हो गया, ये आपका H B haemoglobin, then carbo amino haemoglobin यहाँ से आपका बन जाता है और इसी फॉर्म में ये क्या होता है, आगे चला जाता है। कह रहा है इसका कॉन्सेंट्रेशन, इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है या इसकी सांद्रता है वो किस तरह से होगी, कह रहा है आर्टेरियल, आर्टेरियल ब्लड, ये आपकी इनको क्या कहते हैं, हम धमनी कहते हैं, क्या कहते हैं, धमनियां। जो धमनियों का ब्लड होता है वो दो परसेंट और आपका वीनस ब्लड जिनको कहते हैं शिराएं, क्या कहते हैं, शिराएं, ये कितना होता है? 2.6 परसेंट, ठीक है। तो कॉन्सेंट्रेशन कितनी रहेगी आर्टेरियल ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की 2 परसेंट और वीनस यानी कि शिराओं में कितनी रहेगी? 2.6 परसेंट रहेगी। बी आपका आ जाता है सब हेडिंग, कह रहा है कार्बो अमाइनो प्रोटीन। अब क्या है? कार्बो अमाइनो प्रोटीन रहेगा। अभी क्या था आपका? कार्बो अमाइनो हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन की जगह आपका क्या आ जाएगा? प्रोटीन आ जाएगा। कह रहा है यह प्लाज्मा प्रोटीन से मिलकर कंपाउंड बनाता है। किससे मिलकर? प्लाज्मा प्रोटीन से मिलकर क्या करता है? कंपाउंड बनाता है। और आपका जो कंपाउंड बनेगा उसे कहते हैं प्लाज्मा, क्या कहेंगे उसको? कार्बो अमाइनो प्रोटीन कहेंगे। इसका कॉन्सेंट्रेशन कुछ इस तरह से होता है जो आपके आर्टेरियल ब्लड होता है यानी कि धमनी वाला, उसमें वन परसेंट होता है, ठीक है, धमनी वाले ब्लड में। और वीनस की अगर हम बात करें तो इसमें कितना होता है? वन पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। तो आर्टेरियल में कितना होगा आपका? वन परसेंट, वीनस ब्लड में कितना होगा? वन पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। ये आपकी क्या है? कॉन्सेंट्रेशन है किसकी? सी ओ टू हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। इस रूप में थोड़ी का मात्रा कार्बन डाइऑक्साइड की ट्रांसपोर्ट होती है। तो यहाँ देखो बहुत कम कम मात्रा है, लगभग एक परसेंट और एक से कुछ ऊपर, तो इसी इतनी ही मात्रा जो है इस रूप में ट्रांसपोर्ट होगी, ठीक है। दूसरा आपका कह रहा है एज बाई कार्बोनेट, किसकी किसकी फॉर्म में? बाई कार्बोनेट की अगर हम बात करें तो कह रहा है करीब 70 से 80 परसेंट तक कार्बन डाइऑक्साइड बाई कार्बोनेट के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है। सबसे अधिक जो मात्रा है कार्बन डाइऑक्साइड की वो कार बाई कार्बोनेट के रूप में 70 से 80 परसेंट जो है ट्रांसपोर्ट होती है। ये बाइकार्बोनेट Na और सोडियम होते हैं, क्या होते हैं आपके? सोडियम और पोटेशियम होते हैं, ठीक है, Na और आपका के, ठीक है, इनके बाइकार्बोनेट जो है आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कार्बोनेट किसका है आपका? सोडियम का कार्बोनेट है, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3, ये आपका सोडियम बाइकार्बोनेट है। तो इसमें किस तरह से होता है, कह रहे हैं यह ब्लड प्लाज्मा में सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में काफी मात्रा ट्रांसपोर्ट करता है। किसमें? ब्लड, ब्लड प्लाज्मा में, ठीक है, किसमें? ब्लड प्लाज्मा में किसके रूप में? सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में क्या करता है, ये काफी मात्रा ट्रांसपोर्ट करता है। कैसे करता है? मान लीजिए क्या आपका कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा क्या आपका वाटर मॉलिक्यूल, ये दोनों मिलकर क्या बना लेते हैं? कार्बनिक एसिड H2CO3, क्या बन गया आपका? कार्बनिक एसिड। अब देखो दोबारा से ये जो आपका कार्बनिक एसिड है ये किससे मिलेगा आपका? Sodium biphosphate, sodium biphosphate से मिला और ये आपका कार्बनिक एसिड। तो ये दोनों जब आपस में मिलेंगे तो क्या बनेगा? सोडियम बाईफॉस्फेट और आपका क्या बन जाएगा? सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाईफॉस्फेट और सोडियम बाइकार्बोनेट का यहाँ पर फॉर्मेशन हो जाएगा। कह रहा है आर्टेरियल ब्लड में इसकी मात्रा 33.1 परसेंट होती है। अब पहले कितनी थी आपकी? 1 परसेंट थी, यहाँ पर अब कितनी होगी? 33.1 परसेंट हो गई। वीनस ब्लड में इसकी मात्रा 35.2 परसेंट होती है, ठीक है, जो कि बहुत अधिक होती है अपने आप में।
दूसरा आपका पोटेशियम बाइकार्बोनेट, इस रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट आरबीसी के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? रेड ब्लड सेल्स के द्वारा होता है, ठीक है। किसके किसके रूप में? जब का क्या होगा आपका पोटेशियम बाइकार्बोनेट होगा, ठीक है। इसकी उपस्थिति में जो है कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट आरबीसी के द्वारा होता है, रेड ब्लड सेल्स के द्वारा होता है। वो आपको किस तरह से होगा, तो यहाँ पर आपका दे रखा है कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल प्लस आपका क्या होगा वाटर मॉलिक्यूल, ये दोनों मिलकर क्या बना लेते हैं आपके कार्बनिक अम्ल बना लेते हैं, ठीक है, कार्बनिक अम्ल। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका कार्बनिक एनहाइड्रेज, क्या हो जाएगा कार्बनिक एनहाइड्रेज, जो कि आपका एंजाइम की तरह कार्य करेगा। किसकी तरह कार्य करेगा? एंजाइम की तरह कार्य करेगा और क्या बना देगा आपका कार्बोनेट बना देगा, ग्लोबिनेट बना देगा। ये आपका क्या कार्बोनेट, ठीक है, कार्बोनिक एसिड। और ये क्या आपका पोटेशियम हीमोग्लोबिन, मतलब हीमोग्लोबिन के साथ में आपका पोटेशियम बाइंड कर गया है, ठीक है। क्या बन जाएगा आपका पोटेशियम बाइकार्बोनेट और आपका क्या बन जाएगा haemoglobinic acid, H H B, haemoglobinic acid, ठीक है। क्या हो गया आपका हीमोग्लोबिनिक एसिड यहाँ पर आपका बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है के एच सी ओ थ्री यानी कि पोटेशियम बाइकार्बोनेट की फॉर्मेशन की फॉर्मेशन आरबीसी में प्रेजेंट एंजाइम कार्बनिक एनहाइड्रेज के द्वारा होती है। जो आपका ये बनता है आपका पोटेशियम बाइकार्बोनेट, इसका फॉर्मेशन किसके द्वारा होता है? जो आरबीसीएस में आपका कार्बनिक एनहाइड्रेज एंजाइम होता है वो क्या करता है, पोटेशियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मेशन करता है, ठीक है, ये कह रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसमें आपका कॉन्सेंट्रेशन क्या रहने वाला है कार्बन डाइऑक्साइड का, आर्टरी ब्लड में ब्लड में इसका कॉन्सेंट्रेशन 9.8 रहता है, कितना 9.8। वीनस ब्लड की बात करें तो इसमें कितना रहता है 10.5%, ठीक है, 10.5%। कह रहा है इन विभिन्न केमिकल कंपाउंड के रूप में जब ब्लड लंग्स की एल्वली में पहुंचता है, किसमें पहुंचता है, फेफड़ों की एल्वली, जो छोटी छोटी आपकी इस तरह की संरचनाएं होती हैं, इनमें जब आपका ब्लड पहुंचता है, ठीक है, केमिकल कंपाउंड के थ्रू, तो क्या होता है, तो यह सब डिसोसिएट होकर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करती हैं। क्या करती हैं, इनमें पहुंच जाता है। अब क्या करती हैं भाई, कौन सा ब्लड पहुंचा है, ऐसा ब्लड पहुंचा है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है। अब ये क्या करेंगी, ये सब क्या करेंगी, डिसोसिएट हो जाएंगी और क्या करेंगी, कार्बन डाइऑक्साइड को मुक्त कर देंगी, रिलीज कर देंगी। और यह कार्बन डाइऑक्साइड पार्शियल प्रेशर के आधार पर लंग्स में डिफ्यूज करती हैं। किसमें डिफ्यूज करती हैं, अब ये क्या कर देंगी, लंग्स में इसको विसरित कर देंगी और लंग्स क्या कर देगा, बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि dissociation of carbon dioxide.
Dissociation, dissociation of carbon dioxide from carbonic acid, आपका जो एच टू सी ओ थ्री होता है उससे किस तरह से डिसोसिएशन होता है। तो सबसे पहले लिखा आपका कार्बनिक एसिड H two C O three plus क्या बनेगा आपका एच टू ओ और सी ओ टू, यही दो मिलके बनाते हैं ना कार्बनिक एसिड, तो क्या बनेगा भाई एच टू ओ और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा यहाँ से निकल जाएगी। प्लस आपका क्या था दूसरा हमने पढ़ा था कि पोटेशियम बाइकार्बोनेट था, के एच सी ओ थ्री था, तो ये किससे मिलकर बना रहा था आपका पोटेशियम कार्बोनेट प्लस क्या बनेगा आपका कार्बन डाइऑक्साइड और क्या बनेगा आपका वाटर मॉलिक्यूल बनेगा, ठीक है, किससे, पोटेशियम बाइकार्बोनेट से। कह रहे हैं एसिडिटी ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन, क्या होगा एसिडिटी ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन यहाँ पर देखने को मिलेगा। <clears throat> तो आपका ये जो है सोडियम बाइकार्बोनेट, तो ये क्या बनाएगा सोडियम कार्बोनेट बना लेगा, एच टू ओ बना लेगा और एक क्या बन जाएगा आपका साथ में कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। तो सभी में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो रहा है रिलीज हो रहा है, यानी कि डिसोसिएशन हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है, किससे, कार्बनिक एसिड से। ये क्या होगा आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन, क्या है आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है आपका ये क्या था N, H B N H और सी डबल ओ एच, क्या था आपका एच बी एन एच और सी डबल ओ एच, इस, इसका क्या होगा रिडक्शन होगा due to higher concentration of oxygen, oxygen की अधिक सांद्रता के कारण इसका रिडक्शन हो जाएगा या इसका क्या हो जाएगा अपचयन हो जाएगा। तो क्या बनेगा H B N H two, क्या बनेगा H B N H two, ठीक है, अमाइनो हीमोग्लोबिन कहते हैं इसको। ये क्या हो जाएगा और आपका कार्बन डाइऑक्साइड जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये तो थी इसकी क्रिया, ठीक है, dissociation of carbon dioxide from carbonic acid से। नेक्स्ट कह रहा है फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड का विसरण, diffusion of CO two into lungs, ठीक है, फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड का विसरण किस तरह से होता है। लंग्स में जब ब्लड पहुंचता है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड टेंशन, लंग्स में अब क्या हमारा ब्लड पहुंचा, ठीक है, किसमें, फेफड़ों में, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का जो पार्शियल प्रेशर होता है वो कितना रहता है 46 एम एम ऑफ एच जी, लगभग 46 एम एम ऑफ एच जी रहता है, ठीक है, किसका, जो हमारे लंग्स में प्रेशर, लंग्स में हमारा कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसका प्रेशर। जबकि लंग्स की एल्वियोली में इसका टेंशन कितना होता है 36 M M F H G, thirty six M M of H G होता है किसमें, आपका एल्वियोली में, ठीक है। लंग्स में जो छोटी छोटी ब्रांचेस जैसी आपकी संरचनाएं पाई जाती हैं इस तरह की, उनमें कह रहा है इसलिए वीनस ब्लड, ठीक है, क्या आपका जो वीनस ब्लड होगा कार्बन डाइऑक्साइड में डिफ्यूज हो जाता है। कौन सा, जो वीनस ब्लड होता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, carbon dioxide, carbon dioxide lungs में डिफ्यूज हो जाती है, ठीक है। कौन सी, वीनस ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड आपकी लंग्स में पहुंच जाती है, ठीक है।
करा तथा एक्सपिरेशन द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। और हम जब एक्सपिरेशन करते हैं, सांस बाहर निकालते हैं, तब इस फॉर्म में ये जो है बाहर निकल जाती है। अब हम बात करते हैं क्लोराइड शिफ्ट, या इसको कहते हैं हैमबर्गर हैमबर्गर फिनोमिना। क्या कहते हैं? क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर फिनोमिना, जो कि आप फिनोमिना, जो कि आपका एक बहुत ही अच्छा फिनोमिना है, ठीक है। क्लोर क्लोराइड शिफ्ट कह रहा है विभिन्न रासायनिक पदार्थों के रक्त में बनने से, ठीक है, बहुत से रासायनिक पदार्थ हमारे ब्लड में बनते रहते हैं, से उनका आयनिक इक्विलिब्रियम कैसा हो जाता है? असंतुलित हो जाता है। कैसा हो जाता है? असंतुलित हो सकता है या हो जाता है। इसका संतुलन हैमबर्ग प्रक्रिया द्वारा किया जाता है। तो बहुत सारे ऐसे कंपाउंड हैं या ऐसे पदार्थ हैं जो हमारे ब्लड में बनते रहते हैं, उनकी वजह से हमारा आयनिक जो आपका आयन संतुलन है वो कैसा हो जाता है? असंतुलित हो जाता है। तो इसी को संतुलित करने के लिए क्या किया था, आपके एक हैमबर्गर वैज्ञानिक थे, इन्होंने एक प्रक्रिया दी, ठीक है, उसके द्वारा इसको संतुलित किया जाता है। तो वो कौन सी प्रक्रिया है, हम चित्र के माध्यम से यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये जो है आपका एक मीडियम है, इसमें आपका ब्लड बह रहा है, ठीक है, क्या है आपका ब्लड बह रहा है। इसके बाहर जो आपका है ये क्या है, टिश्यू फ्लूइड, ये क्या है आपका टिश्यू फ्लूइड, ठीक है। अब देखो ये जो आपका पूरा है ये क्या है आपका एक रेड ब्लड सेल है। क्या है ये आपकी एक रेड ब्लड सेल है, ठीक है, कोई आपकी रक्त कण कोशिका है। और इसके बाहर आपका क्या है, कार्बनिक एनहाइड्रेज, क्या है, कार्बनिक एनहाइड्रेज एंजाइम। अब इन तीनों के माध्यम से क्या क्रिया होती है, जब ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से, टिश्यू फ्लूइड से कहाँ जाएगा, इसके थ्रू कहाँ जाएगा आपका प्लाज्मा में जाएगा, कहाँ जाएगा प्लाज्मा में। तो इसमें क्या कंडीशन है आपका, एक टिश्यू फ्लूइड होगा, प्लाज्मा होगा एंड रेड ब्लड सेल होगा एंड क्या होगा आपका कार्बनिक एनहाइड्रेज, ठीक है, ये चारों चीजें आपकी इसमें प्रेजेंट रहेंगी। अब क्या होगा, टिश्यू फ्लूइड से कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जाएगा, प्लाज्मा में पहुंचेगा। कहाँ पहुंचेगा, प्लाज्मा में, और प्लाज्मा से धीरे धीरे कहाँ एंटर करेगा आपका आरबीसी में, ठीक है, कहाँ, रेड ब्लड सेल में जब ये जाएगा तो ये जल के मॉलिक्यूल के साथ में मिलकर क्या बना लेगा आपका कार्बनिक अम्ल, ठीक है, क्या बना लेगा, carbon dioxide plus H two, क्या बन गया आपका कार्बनिक अम्ल का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अब ये क्या है आपका बाइकार्बोनेट और आपका पोटेशियम हीमोग्लोबिन, ठीक है, क्या है आपका बाइकार्बोनेट और पोटेशियम हीमोग्लोबिन आपका यहाँ पर है। तो ये क्या बना लेंगे आपके हीमोग्लोबिनिक, ठीक है, हीमोग्लोबिनिक बना लेंगे यहाँ पर, और आपका क्या बनेगा पोटेशियम बाइकार्बोनेट और दोबारा से आपका हीमोग्लोबिनिक बन जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पर इस कंडीशन में होगा क्या, अब ये जो आपका एच सी ओ थ्री है, क्या है आपका के एच सी ओ थ्री है, यहाँ से आपका के तो निकल जाएगा, ठीक है। के एच सी ओ थ्री की अगर हम यहाँ पर बात कर लें तो यहाँ से जो आपका के है वो प्लस की फॉर्म में बाहर और एच सी ओ थ्री इस पे क्या आ जाएगा, माइनस का चार्ज आ जाएगा, आएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, माइनस का चार्ज जो है इस पर आ जाएगा और ये बन जाएगा आपका बाइकार्बोनेट आयन। क्या बन जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका बाइकार्बोनेट आयन हो जाएगा, ठीक है, आई। अब यहाँ पर देखो क्या हो गया, आयन बन गया, क्या बन गया आपका, इससे आयन बन गया, ठीक है। पोटेशियम बाइकार्बोनेट से बाइकार्बोनेट आयन का फॉर्मेशन हो गया। अब इसी आयन के संतुलन के लिए, किसके लिए, इसी आयन के संतुलन के लिए प्लाज्मा में आपका जो NaCl होता है वो Na plus और Cl minus में क्या होता है, ब्रेक डाउन हो जाता है। और इसका Cl, इसका जो Cl होता है माइनस निगेटिवली इसका जो पोल होता है वो कहाँ जाता है, वो आपका RBCS के अंदर, यानी कि रेड ब्लड सेल के अंदर जो है आपका जाता है। और क्या था आपका <clears throat> जो KCl, जो आपका पोटेशियम बाइकार्बोनेट था, उससे आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से K हट जाएगा और Cl क्या हो जाएगा, KCl बना लेगा। क्या बना लेगा, KCl बना लेगा। तो इस तरह से इन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन यानी कि जो आयंस हैं उनकी सांद्रता कैसी रहती है, लगभग बनी रहती है, ठीक है। <clears throat> अब देखो यहाँ पर क्या मिल गया भाई, KCl था, KHCO3, और क्या था आपका NaCl। यहाँ से आपका K बाहर निकला और यहाँ से क्या बन गया आपका NaCl बन गया। तो इस पे क्या आ जाएगा HCO3 और ये क्या आपका आ जाएगा Na plus, ये रहेगा ना। तो इसके बाद जो आपका HCO3 है यानी कि बाइकार्बोनेट आयन है, क्या है बाइकार्बोनेट आयन, ये क्या होगा अब बाहर आ जाएगा, ठीक है। बाइकार्बोनेट आयन अब क्या आ जाएगा, अब आपका बाहर आ जाएगा और क्या बन जाएगा आपका KCl बन जाएगा और क्या बन जाएगा HB, ये जो आपका बना हुआ है HBB, ठीक है, हीमोग्लोबिनिक, हीमोग्लोबिनिक एसिड जो आपका बना हुआ है, ये दोनों आपके बने रहेंगे। और जो आपका आयन था, ठीक है, बाइकार्बोनेट आयन, वो क्या होगा आपका दोबारा से प्लाज्मा की ओर आ जाएगा और प्लाज्मा में आपका जो बचा हुआ रिमेनिंग पार्ट था NaCl का वो प्लस की फॉर्म में रहेगा और वो क्या होगा दोबारा से NaHCO3 यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मेशन यहाँ पर दोबारा से हो जाएगा, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट यहाँ पर आपको दोबारा से मिल जाएगा। इस तरह से क्या होता है इसमें जो आपके आयंस की सांद्रता होती है या इनकी जो इक्विलिब्रियम होती है इसको संतुलित कर किया जाता है, ठीक है। ये किसने दिया था, ये आपका क्लोराइड शिफ्ट नाम से जाना जाता है, ठीक है। किस नाम से जाना जाता है, क्लोराइड शिफ्ट, या इसको हैमबर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं, हैमबर्गर, हैमबर्गर्स फिनोमिना।
हैमबर्गर्स फिनोमिना नाम से भी इसको जानते हैं या इसको क्लोराइड शिफ्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, आयंस का संतुलन बना रहता है, ठीक है, आयंस का संतुलन बना रहता है। कह रहा है क्लोराइड शिफ्ट और हैमबर्गर फिनोमिना ये रक्त के आयन संतुलन को क्या करता है, ब्लड के आयन संतुलन को बनाए रखने के लिए होता है, ठीक है। तो ब्लड में जो आपका आयंस की सांद्रता कम ज्यादा हो जाती है उसी को ये क्या करता है, बैलेंस करता है। इसे लीनियस फिनोमिना भी कहते हैं, तो इसको लीनियस फिनोमिना के नाम से भी जाना जाता है। यह आपका कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में होता है। किसमें होता है? कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में होता है, ठीक है। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हार्ट और आपका ब्लड सेल्स आ जाता है। क्या आ जाता है? हार्ट प्लस आपका ब्लड सेल्स, वेसल्स, तो ये मिलकर क्या बनाते हैं आपके, ये सब मिलकर कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। कार्डियोवैस्कुलर, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम मीन्स आपका हार्ट भी होगा और आपका क्या होगा, ब्लड वेसल, तो ये पूरा सिस्टम बन जाता है, उसी को कह देते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट थोड़ा सा और रह गया, ठीक है। कह रहा है क्लोराइड आयन का उत्पादन NaCl के डिसोसिएशन द्वारा होता है। जब आपका NaCl का डिसोसिएशन होता है किसमें, प्लाज्मा में। इसका डिसोसिएशन किसमें हो रहा था, प्लाज्मा में हो रहा था, और किस फॉर्म में हो रहा था, Na प्लस और Cl माइनस, ठीक है। उसके बाद कह रहा है जब RBCS में HCO3, HCO3 माइनस, यानी कि क्या था, HCO3 माइनस था, यानी कि बाइकार्बोनेट आयन था हमारा किसमें, ब्लड के आरबीसीएस में, ठीक है। जो हमने एक, एक सेल ले रखी थी आरबीसीएस, उसमें क्या था आपका बाइकार्बोनेट आयन, प्लाज्मा में क्या था आपका सोडियम क्लोराइड, जहां से हमें क्या मिला था Cl माइनस, बढ़ जाता है तो वे ब्लड प्लाज्मा में आने लगते हैं। क्या हो जाता है, तो वो कहाँ आने लगेगा, अब ये दोबारा से आपका ब्लड प्लाज्मा में बाहर आने लगेगा, कौन, बाइकार्बोनेट एसिड, ठीक है। कह रहा है जिसके कारण आरबीसीएस में निगेटिव आयंस की कमी हो जाती है। जब ये निगेटिव आयंस आपका बाहर निकल जाता है बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में, तो क्या हो जाता है कि वहां पर निगेटिव आयन की कमी हो जाती है, जिसको पूरा करने के लिए, जिसकी पूर्ति क्लोराइड आयन के आरबीसीएस में डिफ्यूजन द्वारा की जाती है। अब जो आपका क्लोराइड आयन था हमें कहाँ से मिला था, प्लाज्मा में जो NaCl था वहां से क्लोराइड आयन मिला था, ठीक है। अब ये क्या करेगा, क्लोराइड आयन कहाँ जाएगा आपका आरबीसीएस में जाएगा, उसमें इसका विसरण हो जाएगा या डिफ्यूज हो जाएगा, तो वहां से जो निगेटिव आयन की पूर्ति हो जाएगी, ठीक है, किसके द्वारा, क्लोरीन के द्वारा। इसी पूरी प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसपोर्ट के दौरान आयोनिक इक्विलिब्रियम।
मेंटेन किया जाता है। अब ये जो पूरी प्रक्रिया है हमने यहाँ पर जब समझा था, हैमबर्गर, हैमबर्गर फिनोमिना कह सकते हैं। इसमें क्या हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड के ट्रांसपोर्ट के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट एक जगह से दूसरी जगह जाना क्या हो जाता है, यानी कि टिश्यू से कहाँ जा रहा था कार्बन डाइऑक्साइड आपका, कहाँ जा रहा था, प्लाज्मा में जा रहा था, उसके बाद कहाँ जा रहा था, आरबीसीएस में जा रहा था। तो इस पूरे एक साइक्लिक सिस्टम के दौरान क्या होता है, आयनिक इक्विलिब्रियम मेंटेन किया जाता है, ठीक है। ये पूरा जो आपका सिस्टम है ये क्या करता है, केवल आयनिक इक्विलिब्रियम को ही संतुलित करता है। लेकिन कह रहा है चूंकि यह क्रिया क्लोराइड आयन पर निर्भर करती है इसलिए इसे क्लोराइड शिफ्ट रिएक्शन कहते हैं। किस पर निर्भर करती है आपकी, क्लोराइड आयन पर निर्भर करती है, इसीलिए इसका नाम क्या रख दिया है, क्लोराइड शिफ्ट रिएक्शन के नाम से जानते हैं, या इसको हैमबर्ग, हैमबर्गर फिनोमिना भी कहते हैं। कह रहा है क्लोराइड शिफ्ट का यह फिनोमिना सेल की इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करता रहता है। सेल की जो आपकी कोशिका है उसकी इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी यानी कि उसमें जो आयंस हैं एक दूसरे के द्वारा न्यूट्रल किए जाते रहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करना होता है, ठीक है। किसका काम आपका, क्लोराइड शिफ्ट फिनोमिना का काम, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, share the video.